दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपके फोन में अगर Account Action Required वाला ये option आ रहा है और आप बार बार इसे हटा रहे हैं और ये बार बार आ रहा है तो इस option को आप कैसे हटा सकते हैं permanently तो चलिए आज की इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है आपको अपने फोन के शेटिंग को उपन कर लेना है तो चलिए हम यहां से अपने फोन के शेटिंग वाले अप्लिकेशन को उपन कर लेते हैं तो यहां आपको दोस्तों नीचे स्कॉल करके आना है नीचे स्कॉल करके जब आप आईएगा तो यहां पर आपको एक option देखने को मिलेगा account and backup का तो आपको इस वाले option पर click कर देना है click करते ही आपके सामने कुछ ऐसा interface देखने को मिलेगा और आपको यहां पर बहुत सारी option देखने को मिलता है अब आपको करना क्या है दोस्तों सबसे उपर में आपको एक option देखने को मिलेगा manage account का तो आपको इस पर click करके इसको open कर लेना है open करते ही आपके सामने कुछ ऐसा interface देखने को मिलेगा यहां पर आपके phone में जितने भी email ID होंगे सारे email ID आपको देखने को मिलेंगे अब देखिए दोस्तों यहां पर आपको एक email ID दिखाई दे रहा है alifaisal344 at the rate of gmail.com और इसी का यहां पर notification आ रहा है जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहां पर email ID सो कर रहा है alifaisal34 at the rate of gmail.com और यह जो email ID है ना दोस्तों मैंने अपने दूसरे phone में लोगिंग कर लिया है इसलिए यहां पर यह notification बार बार आता है अगर आप भी अपने phone में आप अपने email ID को दूसरे phone में लोगिंग कर लियोंगे तो इस तरीके का notification देखने को मिलेगा लेकिन आपके phone से यह email ID डिलीट नहीं हुआ है रिमूब नहीं हुआ है इस विए सारे problem होती है तो हम क्या करेंगे इस पर सबसे पहले tap करेंगे tap करते हैं यह आपके सामने कुछ ऐसा interface आजाएगा अब आपको करना क्या है आपको यहाँ पर remove account का option देखने को मिलता है बस आपको इस पर click कर देना है remove account पर जैसे click कर देंगे तो आपके सामने यहाँ पर एक छोटा सा page open होगा और यहाँ पर आपसे remove account करने के लिए बोला जाता है तो जैसे आप remove account पर click करेंगे तो यहां से आपका remove account वाला जो option है ना जो आपका email idea वो यहां से remove हो जाएगा अब यहां पर देख सकते हैं दोस्तो नीचे scroll करके जो यहां पर आपको notification में मिल आता account action required वाला वो यहां से हड़ गया है अब आपके phone में कभी भी इस तरीके का problem नहीं होगा तो आई होप दोस्तो इस वीडियो को देखने के बाद आप अच्छे तरीके से समझ गया होंगे कि कि इस तरीके से account action required वाले option को remove किया जाता है अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दिएगा और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकोन को दबा कर all पर प्रेस कर लिएगा मिलते हैं नए वीडियो में तब तक के लिए है भाई